ओम स्री गनेशाय नमदोस्तों एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 मार्च गुरुवार के रासी वल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाब के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वेवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्थ होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ सिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पैर्णाम प्राप्त होंगे और उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़मानने लोगों दोड़ा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा थाबित होगा दोस्तों पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार म आज हर सो उल्लास का माहूल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ति प्राप्ति के लिया जैसे आज के दिन का समय आपके ल पूरी तरह से जिएंगे जै दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जै दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेहनत का आज आपको भरपूर फल प्राप् हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता प्राक्रमें व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जैंदोस्तो साथ साथ आपको अपने कर इस्थल को लेकर भी आज कुछ एस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी मेहनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बना हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साथ साथ गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरे की आर्धिक समस्याँ का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ साथ कर्शाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घबराहत तता परिसानियों से कार्रय योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती हैं अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहें दोस्तों साती सात आपका शक्की स्ववभाब आपके लिए आज कुछ परिसानियां उत्पन कर सकता है बच्चों पर जादा अनुशासन रखना उनके लिए परेशानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तो साती सात आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी स्रंखला के पनपने के करण आपको समझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं अजब की लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तो अगर आपके दमपत्ते जी दम रहेगा जा दोस्तो विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्य आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीव का वेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपकी गुपत योजनाएं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी ज्या दोस्तो इस समय कहीं से आज आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद ह दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननेता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वेवसाईक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथिसाथ आपको पैसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश् प्रात्थ हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन शुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्म दोनों ही तरह के पेड़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे जया दोस्तों शारारिक्षे जादा मांसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत हैं आपको अपने क्रोध पर आज नियंतरन रखना होगा साथ साथ दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ज्यान दें क्योंकि आज आपको पेड़ से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग कर वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाए क्या हैं दोस्तों आज आप इश्ञान आदिशे निर्वत्र होने के बाद गुरू से जुड़ी पीली वस्तुएं जैसे हल्दी पीले वस्त्र चना पीले फल आदी अपने स्रद्ध के नुसार अपने सामर्थ के नुसार दान आप आवश्य करें जा दोस्तों इतना करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विश्णु जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशाने को प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै स्री हरी विश्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद